हेलो दोस्तों, मैं सचिन अरोड़ा एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं Arora Educator के इस ऑफिशियल यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। So I hope you all are doing great, आप सब बहुत बढ़िया होंगे। IBPS RRB PO clerk computer awareness के बेस्ट 40 क्वेश्चंस की सीरीज में हम लोग लगातार कुछ नया सीख रहे हैं, कुछ नए क्वेश्चंस, जैसे कि एग्जाम का पैटर्न है सेम उसी पैटर्न पर हम लोग यहां पर मॉक टेस्ट लगा रहे हैं। और आज है इसका Day 7। डे 1 से लेकर डे 6 तक काफी सारे क्वेश्चंस आपको आते थे जो आपने सही किए, लेकिन काफी सारे वो भी क्वेश्चंस थे जो आपने गलत किए, जिनके कॉन्सेप्ट को आपने समझा, और मैं उम्मीद करता हूं कि उन कॉन्सेप्ट को आप साथ-साथ लिख भी रहे होंगे। लेकिन पेपर का पैटर्न इतना आसान नहीं आएगा, वहां पर क्वेश्चन लेंथी होंगे, और जब क्वेश्चन लेंथी होते हैं तो आपके कॉन्सेप्ट स्ट्रांग होने चाहिए। सर कॉन्सेप्ट कैसे स्ट्रांग करें? प्रैक्टिस तो हम कर ही रहे हैं। कॉन्सेप्ट स्ट्रांग करने के लिए आपके लिए एक स्पेशल बैच लॉन्च किया गया है, IBPS RRB PO clerk full computer course, जहां पर आपको कॉन्सेप्ट, एमसीक्यूज, पीडीएफ और मॉक टेस्ट दिए जा रहे हैं। ये कोर्स लाइव क्लासेस के फॉर्म में और लाइव के बाद में जितनी भी वीडियोस हैं वो रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आपको मिलती हैं, जो कि आप लोग जानते भी हैं। 15 मार्च से ये कोर्स आपका स्टार्ट हुआ था। जितनी भी क्लासेस हो चुकी हैं वो सब आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में भी मिलेंगी। तो आपको करना क्या है, Arora Educator एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है गूगल प्ले स्टोर या आईओएस स्टोर की मदद से, और फिर आप इस कोर्स से कनेक्ट कर सकते हैं। सर वैलिडिटी कितनी रहेगी? 12 months from the date of purchase. Sir इसको पढ़ने के बाद क्या कोई दूसरी बुक या वीडियो को देखने की भी रिक्वायरमेंट है? जी नहीं, ये कोर्स अपने में सफिशिएंट है full out of full score करवाने के लिए, यानी मैक्सिमम स्कोर करवाने के लिए। पेपर का लेवल कितना भी टफ क्यों ना हो, आप बढ़िया स्कोर कर पाएंगे, और सिर्फ स्कोर ही नहीं, कॉन्फिडेंस भी डेवलप होगा। देखिए स्कोर करना that is the secondary, सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि आपको ये खुद फील होना चाहिए कि हमारे, हमें कॉन्फिडेंस है या नहीं। अगर आपको पहले से ये कॉन्फिडेंस होगा कि हम सारे के सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करेंगे और सभी सही भी होंगे, तभी एग्जाम में पॉसिबिलिटी बनती है कि आप 35 प्लस क्वेश्चंस को आउट ऑफ 40 बिल्कुल सही कर पाए। किसी भी कंफ्यूजन के रिगार्डिंग, किसी भी डाउट के रिगार्डिंग दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप करके भी आप इस कोर्स के रिगार्डिंग जितने भी डाउट्स हैं वो आप पूछ सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। प्रीवियस सेशन में क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था, ये क्वेश्चन क्या था? Communication between a computer and a keyboard involves dash transmission.
कंप्यूटर और कीबोर्ड के संचार के बीच में जो ट्रांसमिशन है वो क्या है? हम जानते हैं ये क्वेश्चन नेटवर्किंग का है और नेटवर्किंग में जो नेटवर्किंग कम्युनिकेशन होता है या ट्रांसमिशन होता है वो तीन तरीके से होता है, सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स। जब भी हम बात करते हैं कंप्यूटर और कीबोर्ड की, तो क्या ये एक डायरेक्शन में होता है? हम कीबोर्ड से टाइप करते हैं, कंप्यूटर में दिखता है। जी हाँ, ये यूनिडायरेक्शनल है और यूनिडायरेक्शनल को हम क्या बोलते हैं? Very good, that is called simplex, यानी option fourth is the right one. तो एक डायरेक्शन में, यूनिडायरेक्शन में होने वाले नेटवर्किंग कम्युनिकेशन को सिंप्लेक्स के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट, आज के सेशन का पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, पढ़िए, सोचिए और बताइए कि आंसर क्या होगा। Which of the following stores the operating system files permanently? निम्नलिखित में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम की फाइलों को स्थायी रूप से संग्रहित करता है? Register, hard disk, RAM, cache या रोम। यानी ऑपरेटिंग सिस्टम की जो फाइल्स हैं वो आखिरकार स्टोर परमानेंट कहां होती हैं? परमानेंट का मतलब कि जिसको आप रिमूव ना कर पाए, ऐसी फाइल्स कहां पर स्टोर होती हैं? रजिस्टर में, हार्ड डिस्क में, रैम में, कैशे में या रोम में। रजिस्टर में तो हो नहीं सकती क्योंकि रजिस्टर टेम्परेरी है। हार्ड डिस्क में हो सकती है, हो सकती है क्योंकि हार्ड डिस्क परमानेंट है। रैम में हो सकती है, जी नहीं, रैम टेम्परेरी है। कैशे में हो सकती है, जी नहीं, कैशे टेम्परेरी है। रोम में हो सकती है, हो सकती है क्योंकि रोम क्या है? परमानेंट। तो आंसर या तो हार्ड डिस्क होगा या रोम होगा। अब बताओ, अगर क्वेश्चन में यह दे रहा होता कि बूटिंग के दौरान ऑपरेटिंग सिस्टम की फाइल्स जो लोड होती हैं वो किसकी मदद से होती हैं, तो आंसर होता रोम की मदद से। फाइल्स बूटिंग के दौरान कहां पर ट्रांसफर होती हैं? रैम में। लेकिन अगर बात की जा रही हो परमानेंट स्टोरेज की तो हमेशा आंसर क्या होगा? हार्ड डिस्क, यानी second is the right one. याद रखिएगा, अगर हेल्प की बात की जाएगी कि बूटिंग के दौरान ऑपरेटिंग सिस्टम की फाइल्स जो लोड होती हैं वो उसमें मदद कौन करता है? रोम। ऑपरेटिंग सिस्टम की फाइल्स सेकेंडरी स्टोरेज से प्राइमरी स्टोरेज में यानी रैम में ट्रांसफर होती हैं बूटिंग के दौरान। लेकिन अगर परमानेंट की बात की जाए कि परमानेंट स्टोर कहां पर रहती हैं, तो आंसर क्या होगा? हार्ड डिस्क में। क्लियर है? Very good. Next, In OSI model which of the following layer decide the path of data? OSI model में निम्नलिखित में से कौन सी परत डेटा का पाथ तय करती है? डेटा का पथ यानी डेटा का पाथ तय करती है। अच्छा जी, बात हो रही है यहां पर ओएसआई मॉडल की। ओएसआई मॉडल में हम लोग जानते हैं कि सेवन लेयर्स होती हैं। सेवन लेयर्स में से पाथ डिसाइड करने का काम किसका है? पाथ का मतलब रूट डिसाइड करना, और रूट डिसाइड करता है राउटर। राउटर किस लेयर में काम करता है? नेटवर्क लेयर में, जो कि तीसरे नंबर की लेयर है। तो आंसर क्या हो जाएगा? Third option is the correct one, network is the right one. Physical, data link, network, transport, session, presentation और एप्लीकेशन, यही तो होती हैं seven layers. Very good. Next, a machine that connect two or more electronic mail system and transfer messages between them is called. वह मशीन जो दो या दो से अधिक इलेक्ट्रॉनिक मेल सिस्टम को जोड़ती है और उनके बीच संदेशों को स्थानांतरित करती है, क्या कहलाती है? आपने मेल अपने कंप्यूटर से किसी दूसरे को भेजा या अपने मोबाइल से किसी दूसरे को भेजा, तो यहां पर किसकी रिक्वायरमेंट है? तो आप कहेंगे सर मैंने जो मेल भेजा वो सपोज करिए जीमेल से भेजा, और आपने सामने वाले को सपोज करिए जो मेल भेजा वो रेडिफ वाली आईडी पर भेजा या याहू की आईडी पर भेजा या हॉटमेल पर भेजा या आउटलुक पर भेजा। तो इन सब केसेस में किसकी रिक्वायरमेंट है? गेटवे की। यानी आंसर क्या होगा? Mail gateway. गेटवे क्या होता है? जिसकी मदद से आपका मेल पास होता है, दैट इज कॉल्ड गेटवे। जिसकी मदद से आपके कंप्यूटर से मेल परमिट होता है दूसरे कंप्यूटर यानी दूसरे की मेल आईडी पर जाने के लिए, दैट इज कॉल्ड गेटवे। तो आंसर क्या होगा? That is called mail gateway. Clear? Next, a central computer surrounded by one or more satellite computer is called. एक या अधिक सैटेलाइट कंप्यूटर से घिरे केंद्रीय कंप्यूटर को क्या कहा जाता है? बेस्ट क्वेश्चन है, कई बार रिपीट होता है एग्जाम में। हम जानते हैं सेंट्रल का मतलब क्या है। ऐसी कौन सी टोपोलॉजी है जिसमें सेंट्रल कंप्यूटर यानी सेंट्रल डिवाइस का यूज किया जाता है? हब। सेंट्रल डिवाइस का मतलब हब, और हब का यूज किसमें करते हैं? स्टार टोपोलॉजी में। तो आंसर क्या हो जाएगा? Star network. स्टार नेटवर्क क्या है? जिसमें बीच में हब डिवाइस लगी होती है और चारों तरफ इसके कंप्यूटर्स लगे होते हैं। यही तो कह रहा था क्वेश्चन में, a central computer surrounded by one or more satellite computer is called star topology या star network. Next, Which of the following is or are called low level languages? निम्नलिखित में से किसे निम्न स्तरीय भाषा कहा जाता है? हम जानते हैं कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को दो टाइप्स में डिवाइड किया जाता है, एक हाई लेवल और एक लो लेवल। हाई लेवल की बात करते हैं तो सी, सी प्लस प्लस, जावा जैसी लैंग्वेजेस का नाम आता है। लो लेवल की बात करते हैं तो यहां पर दो लैंग्वेज का नाम आता है, पहली बाइनरी या मशीन लैंग्वेज और दूसरी होती है असेंबली लैंग्वेज। तो यहां पर करेक्ट आंसर क्या होगा? मशीन लैंग्वेज बिल्कुल सही, असेंबली यानी असेंबल लैंग्वेज भी कह सकते हैं या असेंबली लैंग्वेज भी कह सकते हैं, बिल्कुल सही। बाइनरी लैंग्वेज ये भी सही, या ऑल ऑफ दीज बिल्कुल करेक्ट आंसर होता हुआ ऑल ऑफ दीज। बाइनरी या मशीन की बात करें तो ये जीरो वन के फॉर्मेट में होती है, बिट्स के फॉर्मेट में होती है, जबकि असेंबली लैंग्वेज की बात करें तो ये किस फॉर्मेट में होती है? निमोनिक्स के फॉर्मेट में। और निमोनिक्स का मतलब क्या होता है? सिंबल्स। सिंबल्स मतलब एम ओ वी मूव करवाने के लिए, ए डबल डी ऐड करने के लिए, एस यू बी सब्ट्रैक्ट करने के लिए, बी आर ए ब्रांचिंग के लिए, ऐसे सिंबल्स का यहां पर प्रयोग किया जाता है, that is assembly language. Which secondary storage device uses NAND based flash memory technology? कौन सी सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस नैंड आधारित फ्लैश मेमोरी तकनीक का उपयोग करती है? फ्लैश मेमोरी, जैसे ही क्वेश्चन में मैंने देखा फ्लैश मेमोरी, मैं समझ गया कि सचिन सर ने बताया था फ्लैश मेमोरी में तीन तरीके की डिवाइसेस आती हैं। कौन-कौन सी? पेन ड्राइव, मेमोरी कार्ड और एसएसडी। क्या यहां पेन ड्राइव गिवन है? जी नहीं। क्या मेमोरी कार्ड गिवन है? जी नहीं। क्या एसएसडी गिवन है? जी हां। यानी करेक्ट आंसर है सॉलिड स्टेट ड्राइव एसएसडी। क्लियर है? बहुत बढ़िया। Next, hybrid drives combine feature of which two types of storage devices? Hybrid drive किन दो प्रकार के स्टोरेज डिवाइसों की विशेषताओं को जोड़ती है? बात किसकी हो रही है? हाइब्रिड। हाइब्रिड का मतलब क्या है? जब हम ड्राइव्स की बात करते हैं तो ड्राइव का मतलब सेकेंडरी स्टोरेज, और सेकेंडरी स्टोरेज में हाइब्रिड का मतलब जो आजकल यूज होता है। कई सारे लैपटॉप्स अगर आप मार्केट में लेने जाएंगे तो आपको उसमें हार्ड डिस्क भी मिलेगी और एसएसडी भी मिलेगी। तो हाइब्रिड ड्राइव्स का मतलब होता है the combination of two types of drives. First one is SSD and second one is hard disk drive.
सर ये दोनों ड्राइव्स क्यों होती हैं? एक भी तो हो सकती है, हार्ड डिस्क भी तो हो सकती है, सर एसएसडी भी तो हो सकती है। जी हाँ, सिर्फ एसएसडी भी हो सकती है, सिर्फ हार्ड डिस्क भी हो सकती है, लेकिन दोनों क्यों होती हैं? ताकि कंप्यूटर की परफॉर्मेंस को और बेहतर बनाया जा सके। हम क्या करते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम को एसएसडी में स्टोर करके रखते हैं और बाकी फाइल्स को हार्ड डिस्क में स्टोर करके रखते हैं। तो इससे हमारा कंप्यूटर की परफॉर्मेंस क्या है, बढ़ जाती है, हमारी बूटिंग की स्पीड बढ़ जाती है, हमारी ऑपरेटिंग सिस्टम की परफॉर्मेंस बढ़ जाती है, सीपीयू की परफॉर्मेंस बढ़ जाती है जब हम दो दो ड्राइव्स का यूज करते हैं। और इतना ही नहीं, हमारा बजट भी बढ़ जाता है, क्योंकि अगर लैपटॉप्स में एसएसडी और हार्ड डिस्क दोनों लगी हुई है तो इसका मतलब आपके जेब से पैसा भी ज्यादा निकलने वाला है, है ना। अगर सिर्फ हार्ड डिस्क है, सिर्फ एसएसडी है तो कीमत कम होगी, लेकिन अगर हार्ड डिस्क और एसएसडी दोनों लगी होगी आपके लैपटॉप में तो नॉर्मल सी बात है कि उसकी कीमत भी ज्यादा होगी, और कीमत ज्यादा होगी तो परफॉर्मेंस बेहतर होगी। Next, which component of a CPU allows for parallel processing and improved multitasking? CPU का कौन सा घटक समान तौर पे प्रसंस्करण और बेहतर मल्टीटास्किंग की अनुमति देता है? हम जानते हैं आजकल जितने भी प्रोसेसर हैं, जितने भी सीपीयू हैं, क्या वो सब मल्टी यूजर मल्टीटास्किंग है? जी हाँ, ताकि हम एक साथ अपने कंप्यूटर पर कई सारे अलग-अलग टास्क को परफॉर्म कर पाएं। लेकिन ये सब होता किसकी मदद से है? सीपीयू यानी प्रोसेसर के ऊपर जो कोर्स लगे होते हैं, multi core, single core, dual core, octa core, hexa core, इनकी मदद से ही होती है मल्टीटास्किंग परफॉर्मेंस। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? That is course. याद रखिएगा, जितने ज्यादा कोर होंगे सीपीयू में उतनी ही मल्टीटास्किंग पॉसिबिलिटी ज्यादा होगी, उतनी ही सीपीयू यानी परफॉर्मेंस ऑफ द कंप्यूटर या प्रोसेसर बढ़िया रहने वाली है। Next, in which type of task do GPU typically excel? GPU आमतौर पर किस प्रकार के कार्यों में उत्कृष्टता प्राप्त करते हैं? अब ये जीपीयू क्या है? तो आप जानते होंगे सीपीयू का बड़ा भाई है जीपीयू, यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, और इसका बड़ा भाई क्या है? GPU, that is called graphics processing unit, जिसे आप ग्राफिक कार्ड भी बोलते हैं। और जीपीयू का मेन काम क्या होता है? वीडियोस को रेंडर करना, इमेजेस की क्वालिटी को इंप्रूव करना और बेहतर तरीके से प्रोसेसिंग पावर को मेंटेन करना। सीपीयू जहां पर कई बार सीक्वेंशियल प्रोसेसिंग के लिए फेमस है, वहीं जीपीयू फेमस है पैरेलल प्रोसेसिंग के लिए। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? In which type of task do GPU typically excel? किस काम में ये एक्सेल है, किस काम में इसका यूज किया जाता है? तो आंसर है पैरेलल प्रोसेसिंग। अब ये पैरेलल प्रोसेसिंग क्या होती है?
एक साथ जब हम कई सारे टास्क परफॉर्म करते हैं, हमने वीडियो भी रेंडर कर रहे हैं, एक तरफ वीडियो प्रोसेसिंग हो रही है, एक तरफ इमेजेस बन रही हैं, एक तरफ फेसबुक पर काम हो रहा है, एक तरफ हमारा कोई एनिमेशन का काम चल रहा है। तो अगर अलग-अलग काम चल रहे हैं एक ही समय पर तो हमें पैरेलल प्रोसेसिंग की नीड होगी और यहां पर सीपीयू काम नहीं कर पाएगा, यहां पर जीपीयू की रिक्वायरमेंट होगी। इसीलिए तो जितने भी स्मार्टफोन्स होते हैं उनमें सीपीयू नहीं बल्कि जीपीयू यूज किया जाता है। Next, which programming languages are considered high level languages? बताइए। अभी हम लोगों ने लो लेवल लैंग्वेजेस की बात की थी थोड़ी देर पहले, जहां पर हमने बाइनरी, मशीन और असेंबली लैंग्वेज को कैटर आउट किया था। लेकिन अगर हाई लेवल लैंग्वेजेस की बात करेंगे तो आंसर क्या होगा? Python, Java, C plus plus. जी हां, first option is the correct one. Second क्यों नहीं? क्योंकि असेंबली, मशीन ये तो हाई लेवल नहीं होती। H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट ये भी हाई लेवल नहीं होती। बाइनरी, हेक्साडेसिमल, ऑक्टल ये तो नंबर सिस्टम है, नन ऑफ दीज हो नहीं सकता। So the correct answer is Python, Java, C plus plus considered as the high level languages. High level languages किसे बोलते हैं? वो लैंग्वेजेस जो आमतौर पर प्रोग्रामर टाइप करता है उसे बोलते हैं हाई लेवल लैंग्वेज, जो समझने में आसान है, जो कि प्रोग्रामर के लिए काफी आसान होती है और ज्यादातर ये इंग्लिश के फॉर्मेट में ही पाई जाती है। जैसे hash include studio dot H, conio dot H, void main, ये क्या है? सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। तो सी भी तो हमारी हाई लेवल है, तो C, C plus plus, Java, Python, Fortran, जिसको पहली हाई लेवल लैंग्वेज के नाम से भी जाना जाता है, है ना। तो कई बार ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि name the first high level language, the answer is Fortran, formula translation. Next, which language is specific to a particular CPU architecture? आएगा ही आएगा ये क्वेश्चन तो, वेरी वेरी फेमस वन। किसी विशेष सीपीयू आर्किटेक्चर के लिए कौन सी भाषा विशिष्ट है? Assembly language, high level, machine, binary या ऑल ऑफ दीज। अगर आपको सीपीयू बनाना है तो किस लैंग्वेज की तरफ आप बढ़ेंगे, हाई लेवल या लो लेवल? पहले तो ये डिसाइड कर लो। तो आंसर है सीपीयू का मतलब हार्डवेयर, और हार्डवेयर बनाने के लिए लो लेवल लैंग्वेज प्रेफर करेंगे। लेकिन लो लेवल लैंग्वेज में कौन सी लैंग्वेज, बाइनरी या फिर असेंबली? तो आंसर है प्रेफरेंस मिलती है असेंबली को, क्योंकि बाइनरी में कोडिंग करना तो काफी टफ है, इसलिए सीपीयू आर्किटेक्चर यानी सीपीयू को बनाते समय जिस लैंग्वेज को हम प्रेफर करते हैं that is what, assembly language, यानी option number one is the right one. और असेंबली लैंग्वेज में हम किसका यूज करते हैं? निमोनिक्स का। और निमोनिक्स किस फॉर्मेट में होते हैं? तो आपको हमने बताया है ऐड, सब्ट्रैक्ट, बिगिन, पॉज, एमओवी, ब्रांचिंग, है ना, इस तरीके से इस लैंग्वेज में हम लोग यूज करते हैं। Next, which Windows version introduced the start menu and task bar? किस विंडोज संस्करण में स्टार्ट मेन्यू और टास्क बार पेश किया गया है? हम जानते हैं जब हम बात करते हैं विंडोज के वर्जन की, तो यहां पर स्टार्ट मेन्यू का मतलब वही जिसे विंडोज 8 में हटा दिया गया था और 8.1 में इंट्रोड्यूस किया गया। टास्क बार का मतलब सबसे नीचे वाली बार जो होती है that is called task bar, और इसको इंट्रोड्यूस किया गया था किस वर्जन में? विंडोज 95 में। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? विंडोज 95। इसी में इंट्रोड्यूस किया गया सबसे पहले स्टार्ट मेन्यू और साथ ही साथ इंट्रोड्यूस किया गया किसका? टास्क बार का, जो बॉटम बार होती है विंडोज या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम की। नेक्स्ट, विंडोज एमई, इधर आइए। सबसे पहले तो एमई की फुल फॉर्म याद रखिए। विंडोज एमई में एमई की फुल फॉर्म क्या है? Millennium edition was primarily focused on. ये जो विंडोज का वर्जन है जिसे विंडोज एमई कहते हैं, जो काफी फेमस भी हुआ, ये फोकस करता है किस पर? बिजनेस एनवायरनमेंट पर, मल्टीमीडिया होम नेटवर्किंग पे, टच बेस्ड डिवाइसेस पर, इंप्रूव्ड सिक्योरिटी पर, या ऑल ऑफ these पर। And the correct answer is multimedia and home networking. जो विंडोज का एमई वाला एडिशन आया उसका फोकस दो चीजों पर था। क्या? एक तो मल्टीमीडिया को बेहतर करना, यानी इमेजेस, वीडियोस, ग्राफिक्स, इनको बेहतर तरीके से सपोर्ट करना, और दूसरा होम नेटवर्किंग का मतलब नेटवर्किंग की स्पीड को इंक्रीज करना। ये दो मकसद थे विंडोज एमई के, मिलेनियम एडिशन की, याद रखिएगा। Next, which Windows version introduced the concept of Windows as a service WAS with regular feature updates? RBI का क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। किस विंडोज संस्करण ने नियमित फीचर अपडेट के साथ एक सेवा के रूप में विंडोज WAS की अवधारणा को पेश किया? यानी ऐसा कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम था जिसमें सबसे पहले विंडोज एज अ सर्विस इस फीचर का इस्तेमाल किया गया? And the answer is Windows 10। Sir Windows as a service का मतलब क्या है? अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे कि डेटा को क्लाउड पर स्टोर कर रहे थे, है ना, जैसे ईमेल पर आपने स्टोर कर दिया, वैसे ही विंडोज 10 में क्या किया गया, सबसे पहली बार विंडोज की फाइल्स को ऑनलाइन स्टोर किया गया, जिसको बोला गया क्या, विंडोज एज अ सर्विस। यानी अगर कोई file by the way corrupt हो जाए विंडोज में तो ऑटोमेटिकली वो फाइल अपने आप रीस्टोर हो जाए, अपने आप रिकवर हो जाए। इस फैसिलिटी को बोला गया क्या, Windows as a service, W A S. Clear है? और ये कब इंट्रोड्यूस किया गया, किस वर्जन से, विंडोज 10 के साथ इस सर्विस को इंट्रोड्यूस किया गया। अब ये दो, अब ये क्वेश्चन एग्जाम में दो तरीके से आता है। क्या, विंडोज एज अ सर्विस किस विंडोज के वर्जन से शुरू किया गया, विंडोज 10। विंडोज 10 में किस सर्विस को इंट्रोड्यूस किया गया, तो आंसर है विंडोज एज अ सर्विस। तो दोनों तरफ से याद रखिएगा। Next, which Linux distribution is known for its stability and is the base for many other distribution? Linux बहुत इंपॉर्टेंट ऑपरेटिंग सिस्टम है, यहां से दो तीन क्वेश्चन तो मिलते ही मिलते हैं, है ना। जैसे लाइनक्स किस तरीके का ऑपरेटिंग सिस्टम है, ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। लाइनक्स को किसने डेवलप किया, लाइनस टोरवाल्ड ने डेवलप किया। लाइनक्स जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, यहां पर क्या पूछा जा रहा है, which Linux distribution is known for its stability. Linux के बहुत सारे वर्जन हैं, लेकिन ऐसा कौन सा वर्जन है जो कि फेमस है स्टेबिलिटी के लिए, जो स्टेबल है, and is base for many other distributions, और कई सारे वर्जन्स को वो सपोर्ट भी करता है, कई सारे वर्जन्स को चलाने के लिए उसकी मदद भी लेते हैं, and that is called Debian. यानी option number 3 Debian is the correct one. यही लाइनक्स का वो वर्जन है जो सबसे स्टेबल माना जाता है, जो सबसे सिक्योर माना जाता है, और इसी के बेसिस पर दूसरे वर्जन्स को भी डेवलप किया गया। तो सबसे बेहतर वर्जन की अगर बात करें तो वो कौन सा है, Debian. Clear? Next, which Linux distribution, distribution का मतलब होता है वर्जन। विच लाइनक्स वर्जन या which Linux distribution is often recommended for beginners due to its users friendly interface. उपयोगकर्ता के अनुकूल इंटरफेस के कारण शुरुआती लोगों के लिए अक्सर कौन सा लाइनक्स वितरण अनुशंसित किया जाता है? कह रहे अगर कोई नेव यूजर है, कोई बिगिनर है, तो इस केस में उसके लिए कौन सा लाइनक्स का वर्जन सबसे बेहतर रहेगा, जिसमें उसको सीखने में भी आसानी होगी, जो यूजर फ्रेंडली भी होगा, कौन सा रिकमेंड करेंगे? स्टेबल के केस में डेबियन था, लेकिन अगर कोई नया यूजर है और यूजर फ्रेंडली इंटरफेस को यूज करना चाहता है तो इस केस में यूबुंटू प्रेफर किया जाएगा। And the correct answer is option number 1, Ubuntu. आपने देखा होगा कई बार कॉलेजेस में जो ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल रहता है कंप्यूटर्स में वो क्या रहता है? यूब्यूंटू। क्या आपने कभी अपने कॉलेजेस में यूब्यूंटू फेस किया है? और अगर किया है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। जी हाँ सर, हमारे कॉलेजेस में भी यूब्यूंटू देखने को मिला है ना। तो मैक्सिमम कॉलेजेस में जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो लाइनक्स का यही वर्जन है, दैट इज यूब्यूंटू, क्योंकि इसको यूज करना भी काफी आसान है, ये ओपन सोर्स भी है जहां पर मॉडिफिकेशंस भी आसानी से किए जा सकते हैं और वेबसाइट्स को आसानी से लॉक भी किया जा सकता है कि इस कंप्यूटर पर क्या-क्या चले, इसको नियंत्रित किया जा सकता है, है ना। वरना कॉलेजेस में आप जानते ही हैं, है ना, कोई कुछ भी ओपन कर लेगा, तो इसको कैसे रेस्ट्रिक्ट करें, तो इसका सही जवाब मिला दैट इज यूब्यूंटू, जिसको यूज करना भी आसान है और जिसमें रेस्ट्रिक्शंस लगाना भी आसान है। Next, what is the common boot loader used in Linux installation? Linux installation में उपयोग किया जाने वाला सामान्य बूट लोडर क्या है? अगर आपने प्रीवियस ईयर्स पेपर देखे हैं तो आपने इस क्वेश्चन को कई बार देखा होगा। क्या है ये क्वेश्चन? कह रहा है जब हम लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करते हैं तो इंस्टॉलेशन के दौरान एक खास बूट लोडर का प्रयोग किया जाता है जो मदद करता है ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करने में। और वो बूट लोडर कौन सा है जो लाइनक्स में यूज किया जाता है? The correct answer is grub, G R U B. ये वो बूट लोडर है जो ऑपरेटिंग सिस्टम की फाइल्स को बूट करने में यानी ऑन करने में सिस्टम को मदद करता है। किस केस में? लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के केस में। तो याद रखिएगा that is called grub. The PDU for TCP is called. PDU का मतलब क्या होता है? नेटवर्किंग में जो ओएसआई मॉडल्स हैं और नेटवर्किंग के ओएसआई मॉडल में जो लेयर्स हैं, हर एक लेयर की एक पीडीयू होती है, that is called presentation data unit. क्या है पीडीयू? पी का मतलब प्रेजेंटेशन, डी का मतलब डेटा और यू का मतलब यूनिट। प्रेजेंटेशन डेटा यूनिट का मतलब यह होता है कि किस लेयर में डेटा कैसे ट्रेवल करेगा। जैसे फिजिकल लेयर में डेटा बिट्स के फॉर्मेट में ट्रेवल करता है, 0 1 के फॉर्मेट में। डेटा लिंक लेयर पर डेटा फ्रेम्स के फॉर्मेट में ट्रेवल करता है। नेटवर्क में डेटा पैकेट्स के फॉर्मेट में ट्रेवल करता है। वैसे ही ट्रांसपोर्ट लेयर पर डेटा सेगमेंट के फॉर्म में ट्रेवल करता है। और टीसीपी का मतलब क्या है? ट्रांसपोर्ट लेयर, क्योंकि ट्रांसपोर्ट लेयर पर कौन सी प्रोटोकॉल काम करती है? टीसीपी और यूडीपी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? Segment is the right answer. तो याद रखने वाली बात क्या है? फिजिकल लेयर पर पीडीयू क्या होगी? बिट्स।
डेटा लिंक लेयर में डेटा कैसे ट्रेवल करेगा? फ्रेम्स के फॉर्मेट में। नेटवर्क में कैसे ट्रेवल करेगा? पैकेट्स के फॉर्मेट में। ट्रांसपोर्ट लेयर पर कैसे ट्रेवल करेगा? सेगमेंट के फॉर्मेट में। और ऊपर वाली तीनों लेयर्स पर डेटा कैसे ट्रेवल करेगा? तो डेटा के फॉर्मेट पर। Bits, frames, packets, segment, then data. Clear है बेटा? Very good. Dash is the process of monitoring and capturing all the packets passing through a given network. बताइए, डैश किसी दिए गए नेटवर्क से गुजरने वाले सभी पैकेटों की निगरानी और कैप्चर करने की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं? मॉनिटर करना, कि नेटवर्क में हर एक पैकेट्स को मॉनिटर किया जाए कि ये कहां से आया, कहां जा रहा है। कैप्चर करना इन पैकेट्स को, इसे क्या बोलते हैं? That is called sniffing. Sniffing क्यों बोलते हैं? आप लोग ने देखा होगा डॉग्स भी आते हैं, that is called sniffer dogs, जो सूंघ कर पता लगा लेते हैं कि बम कहां पर है, जो मॉनिटर करते हैं उस पार्टिकुलर स्पॉट को जहां पर वो घटना घटी होती है और उसको मॉनिटर करते हैं। कैप्चर किया जाता है हर एक चीजों को ताकि उन चीजों को स्मेल करवाएं डॉग्स को और उसकी मदद से डॉग आइडेंटिफाई कर पाए उस विक्टिम को, उस जगह को या उस चीज को। समझ में आया? तो यहां पर भी आंसर क्या होगा? That is called sniffing technique, जिसका इस्तेमाल करते हैं हैकर किस पर्पज से? पैकेट्स को मॉनिटर करने के लिए, उनको कैप्चर करने के लिए। और अगर पैकेट्स को कैप्चर कर लिया तो नेटवर्क से गुजरने वाले सभी डेटा को कैप्चर कर लिया। जी हां, क्योंकि इंटरनेट पर जो भी डेटा मूव करेगा वो किस फॉर्मेट में करेगा? पैकेट्स के फॉर्मेट में। Next, the size of the commonly used floppy disk is, आमतौर पर प्रयोग होने वाली फ्लॉपी डिस्क का आकार क्या होता है? हम जानते हैं पहले के समय में फ्लॉपी डिस्क का यूज किया जाता था जो ए ड्राइव और बी ड्राइव के फॉर्मेट में दिखाई देती थी। फ्लॉपी डिस्क की अगर बात करें तो अब इसका यूज नहीं होता, ये ऑब्सोलीट हो चुकी है। और फ्लॉपी डिस्क को किसने रिप्लेस किया है? हार्ड डिस्क ने। और फ्लॉपी डिस्क का जो साइज हुआ करता था नॉर्मल, वो क्या था? 3.5 इंच। तो what is the by default या what is the size of the floppy disk? The correct answer is 3.5 inch. Next, which of the following operating system is produced by IBM? निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम आईबीएम मतलब इंटरनेशनल बिजनेस मशीन द्वारा निर्मित है? हम जानते हैं जो पहला ऑपरेटिंग सिस्टम है उसका नाम क्या है?
Can you name the very first operating system? Yes, that is called GMOS, General Motors operating system. और अगर हम बात करें आईबीएम के द्वारा प्रोड्यूस किए गए ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो दैट इज कॉल्ड OS2, यानी option 1 is the right one. तो आईबीएम ने जिस ऑपरेटिंग सिस्टम को बनाया है उसका नाम क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम 2, और it is called OS2। Next, which of the following is true about primary storage? ऐसे क्वेश्चंस बहुत मिलेंगे कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट वैलिड है या कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है प्राइमरी स्टोरेज के रिस्पेक्ट में। अब प्राइमरी स्टोरेज होता क्या है पहले तो ये सोचिए। तो आपने तुरंत सोचा कि प्राइमरी स्टोरेज का मतलब प्राइमरी मेमोरी, प्राइमरी मेमोरी का मतलब मेन मेमोरी, और मेन मेमोरी का मतलब रैम और रोम। यानी यहां पर जो भी बात की जा रही होगी वो किसके रिस्पेक्ट में होगी? रैम और रोम के रिस्पेक्ट में। आइए देखते हैं। It is the part of CPU. क्या रैम और रोम सीपीयू का ही एक हिस्सा है? जी हां। वैसे तो रजिस्टर सीपीयू का एक हिस्सा है, लेकिन रैम और रोम भी किससे लिंक होते हैं? सीपीयू से, तो ये भी सही हो गया। It allows very fast access to data. क्या रैम बहुत फास्ट है? जी हां। वैसे तो रजिस्टर बहुत फास्ट है, फास्ट में रजिस्टर, कैशे, रैम ये सभी आती हैं, तो इसका मतलब ये भी क्या होगा? वैलिड होगा। It is relatively more expensive. क्या रैम की कीमत ज्यादा होती है? जी हां, रैम अक्सर काफी महंगी मिलती है, रोम अक्सर काफी महंगी मिलती है, तो ये भी स्टेटमेंट सही है। ऑल ऑफ दीज या नन ऑफ दीज, तो अगर ऊपर वाले तीनों सही हो गए तो आंसर क्या होगा? ये सभी स्टेटमेंट वैलिड है। तो प्राइमरी मेमोरी का मतलब, प्राइमरी स्टोरेज का मतलब क्या है? रैम और रोम। रैम कितने तरीके की होती है? तीन तरीके की, स्टैटिक, डायनेमिक और एसडी रैम। रोम कितने तरीके की होती है? P ROM, EP ROM, EP ROM और मास्क रोम, यानी चार तरीके की। Next, which function will be used to enter current time in worksheet cell? Worksheet cell में वर्तमान समय दर्ज करने के लिए किस फंक्शन का उपयोग किया जाता है? Very very important one. हम जानते हैं कि अगर हमें एक्सेल शीट में करंट डेट और टाइम ये दोनों शो करने हैं तो हम किसका यूज करेंगे? नाउ फंक्शन का। तो नाउ फंक्शन की मदद से करंट डेट और टाइम दोनों शो हो जाते हैं, और टुडे फंक्शन की मदद से सिर्फ डेट शो करते हैं। लेकिन क्वेश्चन में क्या पूछा है? सिर्फ टाइम। क्या सिर्फ टाइम देखा जा सकता है? जी नहीं, टाइम के साथ में डेट भी आएगी, लेकिन किसकी मदद से? नाउ फंक्शन की मदद से। तो क्या नाउ फंक्शन की मदद से टाइम देखेंगे? जी हां, that's why the correct option is now function. Next, Which of the following computer hardware contains a laser? निम्नलिखित में से किस कंप्यूटर हार्डवेयर में लेजर होता है? लेजर का मतलब लेजर लाइट, और लेजर लाइट का प्रयोग किसमें किया जाता है? ऑप्टिकल डिस्क में। ऑप्टिकल डिस्क का मतलब होता है सीडी, डीवीडी, बीआरडी या होलोग्राफिक वर्सेटाइल डिस्क एचवीडी। क्या यहां पर इनमें से कोई गिवन है? रैम नहीं होगा, CD drive, hard disk drive, floppy drive या नन ऑफ दीज। बिल्कुल, and the correct answer is CD drive, क्योंकि सीडी कहें, डीवीडी कहें, एचवीडी कहें या बीआरडी कहें, इन सभी में किसका प्रयोग किया जाता है? लेजर लाइट का। और इन सभी डिस्क को हम लोग क्या बोलते हैं? Optical disc. Next, what was the first domain name ever registered in the world wide web? Domain name क्या होता है? Facebook dot com, Google dot com, WhatsApp dot co dot in, ये सब क्या है? डोमेन है। सबसे पहला जो डोमेन इंटरनेट यानी वर्ल्ड वाइड वेब पर रजिस्टर किया गया उसका नाम क्या है? W W W dot Symbolics dot com. Very very famous question. सबसे पहला डोमेन जो कि इंटरनेट या W W W world wide web पर रजिस्टर किया गया, that is called W W W dot Symbolics dot com. What do you mean by web beacon? Web beacon से आप क्या समझते हैं? ये जंक मेल है? जी नहीं। It is a default display in the mail panel, mail pane. क्या ये डिफॉल्ट डिस्प्ले है किसी भी मेल का? जी नहीं। क्या ये स्पैम मेल होता है? It is a spam mail that can be avoided by the user. जी नहीं। It is a transparent graphic image. क्या ये ट्रांसपेरेंट ग्राफिक इमेज है that is placed on the website और एन ईमेल, जो किसी भी वेबसाइट या मेल पर रखी जाती है? जी हाँ। वेब बैकॉन्स क्या होते हैं? एक ट्रांसपेरेंट ग्राफिक इमेज होती है जिसे हम किसके ऊपर रखते हैं? या तो वेबसाइट पर लगाते हैं या तो ईमेल पर लगाते हैं, और इसके द्वारा किसी भी इंफॉर्मेशन को हम ट्रैक कर सकते हैं। That is called web beacons. Next, when you shut down the Windows operating system computer, it automatically clears the content of. जब आप विंडोज ऑपरेटिंग कंप्यूटर को बंद करते हैं तो ये स्वचालित रूप से किस सामग्री को साफ कर देती है? जब भी हम ऑपरेटिंग सिस्टम को बंद करते हैं, इसका मतलब जब भी हम कंप्यूटर को शट डाउन करते हैं तो कहां से हमारा डेटा डिलीट हो जाता है? रैम से, क्योंकि रैम क्या है? टेम्परेरी, यानी आंसर क्या हो जाएगा? RAM is the right one. Hard drive तो होगा नहीं क्योंकि हार्ड ड्राइव परमानेंट है, फ्लॉपी डिस्क भी नहीं होगा, सीडी भी नहीं होगा, ऑल ऑफ दीज भी नहीं होगा। The correct answer is RAM. और रैम को रैम क्यों बोलते हैं? इसीलिए रैम को टेम्परेरी मेमोरी बोलते हैं क्योंकि जब तक पावर सप्लाई है जब तक सिस्टम ऑन है तब तक तो ये डेटा को कंज्यूम करती है, और जैसे ही सिस्टम शट डाउन होगा जितना भी डेटा है रैम के ऊपर वो ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा। That's why the RAM is called temporary memory और volatile in nature. Next, modem is a very popular computer peripheral and is categorized as dash device. कह रहे मॉडम एक बहुत ही लोकप्रिय कंप्यूटर पेरिफेरल है। जी हाँ, मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर। ओएसआई मॉडल के किस लेयर पर यूज होता है मॉडम का, जल्दी से बताइए। बिल्कुल that is on data link layer, यानी सेकंड लेयर पर। पहले फिजिकल लेयर पर होता था, लेकिन अब किस पर होता है, डेटा लिंक लेयर पर, पता है ना। और मॉडम किस तरीके की डिवाइस है, input output, input and output both, storage या none of these. Correct answer है इनपुट और आउटपुट बोथ, क्योंकि मॉडम क्या करती है, मॉड्यूलेटर एंड डीमॉड्यूलेटर का कॉम्बिनेशन है जो एनालॉग से डिजिटल और डिजिटल से एनालॉग सिग्नल में डेटा को कन्वर्ट करती है। तो ये इनपुट भी है और ये आउटपुट भी है। Next, a way of storing your favourite site on the internet is known as. Internet पर अपनी पसंदीदा वेबसाइट को स्टोर करने के लिए आप कौन सा तरीका अपनाते हैं? आप सोचते हैं कि ये वेबसाइट कहीं हाथ से निकल ना जाए, तो आप उसको क्या करते हैं, बुक मार्क कर लेते हैं, कंट्रोल डी कर लेते हैं, है ना, that is used for the bookmark purpose. So the correct answer is bookmark. Next, which feature provides a new way to look at your notifications in one place in Windows 10 और 11? कौन सी सुविधा विंडोज 10 और 11 में एक ही स्थान पर आपकी सभी सूचियों को दिखाने या देखने का एक नया तरीका प्रदान करती है? विंडोज 10 और 11 में जितनी भी नोटिफिकेशंस हैं वो कहां आती हैं? सिस्टम ट्रे में, या सिस्टम ट्रे को हम लोग क्या बोलते हैं, नोटिफिकेशन एरिया, या इसको कई बार एक्शन सेंटर के नाम से भी जानते हैं। तो correct answer is option number 4, action centre. ये वो एरिया है जहां पर आपको अलग-अलग तरीके की नोटिफिकेशंस मिलती हैं, जैसे आपकी बैटरी डाउन हो गई है कंप्यूटर की, आपका सिस्टम अपडेट मांग रहा है या कोई नया अपडेट आ चुका है उसकी इंफॉर्मेशन, एंटीवायरस से रिलेटेड कोई इंफॉर्मेशन हो या वायरस के रिगार्डिंग कोई इंफॉर्मेशन, ये सारी नोटिफिकेशंस कहां मिलती हैं? एक्शन सेंटर नोटिफिकेशन एरिया के टैब में। Next, which phase is not included in virus life cycle? Very very important question. Virus जीवन चक्र में कौन सा चरण शामिल नहीं है?
जब कभी भी वायरस ट्रिगर करता है, एग्जीक्यूट करता है, तो इसकी टोटल स्टेजेस कितनी होती हैं? चार। आइए इस पर करते हैं एक बार विचार। पहली स्टेज होती है वायरस की डॉर्मेंट, जिसमें वायरस आइडल रहता है। दूसरी होती है प्रोपोगेशन। जब हम किसी भी फाइल पर क्लिक करते हैं तो वायरस क्या होता है, प्रोपोगेट करना शुरू करता है, अपनी कॉपीज बनाना शुरू करता है। तीसरी स्टेज होती है ट्रिगर करना। अब वो क्या करेगा, जब अपनी कॉपीज को बना लिया तो सिस्टम को स्लो करना शुरू करेगा, ट्रिगर करना शुरू करेगा, और फिर एग्जीक्यूशन फेज, जहां पर वो पूरे तरीके से कंप्यूटर को धीमा कर चुका होगा और आप इस पर कोई भी काम नहीं कर पाएंगे, that is called execution phase. तो यानी वायरस के टोटल कितने फेज होते हैं? चार, डॉर्मेंट, प्रोपोगेशन, ट्रिगरिंग और एग्जीक्यूशन। कौन सा नहीं है? नॉट इंक्लूडेड, स्टार्ट नहीं होता, डॉर्मेंट भी होता है, ट्रिगर भी होता है, एग्जीक्यूशन भी होता है, लेकिन स्टार्ट नहीं होता। क्वेश्चन एग्जाम में ऐसे भी पूछते हैं कि वायरस का जो पहला स्टेज है उसका नाम बताइए, डॉर्मेंट। वायरस लाइफ साइकिल की जो लास्ट स्टेज है उसका नाम बताइए, एग्जीक्यूशन। टोटल स्टेजेस का नाम बताइए, टोटल कितनी स्टेजेस होती हैं ये बताइए, तो आंसर होगा चार, है ना। तो इन चारों नाम याद रखिएगा और जो भी क्वेश्चन पूछे उसके अकॉर्डिंग आंसर लगा दीजिएगा। अब इसके बारे में मैंने यहां लिख भी दिया है। डॉर्मेंट फेज का मतलब वायरस इज आइडल, जहां वायरस क्या है, आइडल स्टेज में है। प्रोपोगेशन का मतलब the virus place an identical copy of itself, जहां वो अपनी कॉपीज को बनाना शुरू कर रहा है। ट्रिगरिंग का मतलब वायरस एक्टिवेट हो गया और फंक्शन परफॉर्म करने लगा है। एग्जीक्यूशन का मतलब कि अब उसने पूरे फंक्शंस को परफॉर्म कर दिया है और जिस मकसद से वो आया था वो मकसद एकम्प्लिश हो गया है, यानी एग्जीक्यूशन फेज अपना काम कर चुका है, है ना। जो मकसद था, जो मोटिव था, वो एकम्प्लिश हो चुका है। Next, Ethernet standard is for dash and its I triple E standard is dash. बताइए, ईथरनेट मानक डैश के लिए और इसका आई ट्रिपल ई मानक क्या है? ईथरनेट किसको बोलते हैं? ईथरनेट केबल्स आप लोग जानते ही होंगे, जिसका इस्तेमाल हम लोग लोकल एरिया नेटवर्क में करते हैं। और ईथरनेट का जो स्टैंडर्ड है वो क्या है? 802.3। तो करेक्ट आंसर हमें मिल चुका है लोकल एरिया नेटवर्क और 2.3, यानी first option is the right one. Ethernet cable को ट्विस्टेड पेयर केबल के नाम से भी जानते हैं और इसके आगे जो कनेक्टर लगे होते हैं इन्हें क्या बोलते हैं? बिल्कुल सही, that is called RJ45 connector, registered jack 45 connector. तो याद रखने वाली बात है कि Ethernet cable is called twisted pair cable, sometimes it is called cat cable, category 1, category 2, category 3, category 4, category 5 is the latest one. और इसके आगे जो कनेक्टर्स हैं वो क्या है? RJ45। और जिस I triple E standard पर ये काम करता है वो क्या है? 802.3। Next, among this which is not a fibre optic connector. कह रहा है इनमें से कौन सा फाइबर ऑप्टिक कनेक्टर नहीं है? फाइबर ऑप्टिक कनेक्टर्स कौन से होते हैं? SC connector, ST connector, LC connector, FC connector. ये तो फाइबर ऑप्टिक केबल्स के आगे यूज किए जाते हैं, लेकिन RJ45 connector ये नहीं होता क्योंकि ये ट्विस्टेड पेयर केबल या ईथरनेट केबल्स में देखा जाता है या लैन केबल्स में देखा जाता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? RJ45 connector is not a fibre optic connector. इनका यूज फाइबर ऑप्टिक केबल्स में नहीं किया जाता। The official website of chat GPT. Chat GPT से तो क्वेश्चन आएगा ही आएगा, कंप्यूटर में भी और जीए में भी। तो चैट जीपीटी की अगर बात करें तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट क्या है? openai.com। क्योंकि चैट जीपीटी आप जानते हैं किस कंपनी के द्वारा बनाई गई, ओपन एआई कंपनी के द्वारा, और इसीलिए इस वेबसाइट का नाम भी क्या है, यानी यूआरएल क्या है दोस्तों, www.openai.com। Next, who is the father of MS Word? MS Word के जनक कौन है? किसने एमएस वर्ड डेवलप किया? मार्टिन कूपर, ये तो मोबाइल फोन के हैं। डेनिस रिची, इन्होंने तो सी प्रोग्रामिंग को डेवलप किया है, डेनिस रिची। चार्ल्स सिमोनाई और रिचर्ड ब्रॉडी, जी हां, यही है एमएस वर्ड के फाउंडर। कौन कौन? एक नहीं बल्कि दो दो पापा, पहले चार्ल्स सिमोनई और दूसरे Richard Brodie is known as the father या founder of MS Word. Bill Gates Microsoft के पापा और एलन ट्यूरिंग कंप्यूटर साइंस के founder. Next, portrait and landscape are options of. कह रहा है जो पोर्ट्रेट और लैंडस्केप है ये क्या है? Page size, paper size, page orientation, page layout या नन ऑफ दीज। हम जानते हैं कि पोर्ट्रेट और लैंडस्केप का यूज वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट तीनों में करते हैं और ये पेज ओरिएंटेशंस होते हैं। लेकिन क्वेश्चन जो सबसे ज्यादा पॉपुलर है वो क्या है कि कौन सा पेज ओरिएंटेशन बाय डिफॉल्ट है? तो आंसर है बाय डिफॉल्ट होता है पोर्ट्रेट, और अगर हम कन्वर्ट करना चाहें तो इसको प्रिंटिंग के दौरान लैंडस्केप में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो बाय डिफॉल्ट इज पोर्ट्रेट।
Which of the following formula in Excel is correct to find the sum of cell A1, A2, A3, A4? Excel में निम्नलिखित में से कौन सा सूत्र सेल A1, A2, A3, A4 का योग ज्ञात करने के लिए सही है? अगर हमें सम करना है A1 से लेकर A4 तक तो हम क्या करेंगे? इक्वल्स टू का साइन लगाएंगे, सम का यूज करेंगे और A1 कॉलन A4 का यूज करेंगे। तो कॉलन का मतलब क्या होता है कि A1 से लेकर A4 तक जितनी भी सेल हैं उनका सम हो जाए, तो ये रेफरेंस ही होता है एक तरीके से। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? Equals to sum A1 colon A4। Next, which component of MS Excel display the address of the active cell? बताइए MS Excel का कौन सा घटक सक्रिय सेल का पता प्रदर्शित करता है? Display the address of the active cell. Suppose करिए कि हमने पहले सेल पर क्लिक किया तो पहला सेल क्या है? A1, और वो A1 जहां पर दिखा वो क्या है? नेम बॉक्स। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Name box. जरा फिर से देखो, अगर क्वेश्चन में कहा जाए MS Excel display the content of the active cell, कि ये कंटेंट कहां दिखाई देता है, तो आंसर होगा फॉर्मूला बार, क्योंकि इसका जो कंटेंट है वो सेल के अंदर यानी फॉर्मूला बार में दिखाई देगा। लेकिन अगर क्वेश्चन में दिया हो address of the active cell, इसका एड्रेस कहां पर दिखाई दे रहा है सेल का, तो करेक्ट आंसर होगा नेम बॉक्स। नेम बॉक्स में सबसे पहले क्या दिखाई देता है? रो या कॉलम? पहले कॉलम फिर रो, यानी ए क्या है कॉलम और वन क्या है रोज, याद रखिएगा। Next, the ROM type used in almost all phones is, लगभग सभी, सभी फोनों में प्रयुक्त रोम का प्रकार कौन सा है? आप स्मार्टफोन यूज करते हैं, क्या आपके स्मार्टफोन में नमक है? नहीं। क्या आपके स्मार्टफोन में रोम है? जी हां। अगर आपके स्मार्टफोन में रोम है, रीड ओनली मेमोरी है, तो वो कौन सी है? ईपी रोम है, फ्लैश मेमोरी उसको बोलते हैं, उसको नैंड फ्लैश बोलते हैं, ऑल ऑफ दीज बोलते हैं या नन ऑफ दीज बोलते हैं? बताइए। करेक्ट आंसर है ईईपी रोम, क्योंकि लेटेस्ट वाली जो रोम है वो कौन सी है? ईपी रोम। और ईपी रोम का एडवांस्ड फॉर्म क्या है? फ्लैश मेमोरी, ये भी सही है, और इसको नैंड फ्लैश भी बोलते हैं। तो यानी आंसर हो गया ऑल ऑफ दीज, यानी जो हमारे मोबाइल फोन्स में जो रोम है, जो आपको स्क्रीन पर दिख रही है, ये रोम ईपी रोम भी कही जा सकती है। इसे फ्लैश मेमोरी का एक पार्ट भी कहा जा सकता है क्योंकि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से बनी है, और इसे नैंड फ्लैश भी कहा जा सकता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑल ऑफ दीज। समझ में आया? तो कई बार ये दूसरी तरफ से भी पूछते हैं कि कौन सी रोम लगी हुई है, ऑप्शंस में आपको मिलेगा P ROM, EP ROM, E P ROM, all of these या नन ऑफ these. तो इस केस में आंसर हो जाएगा ई पी रोम। लेकिन अगर ई पी रोम, फ्लैश और नैंड फ्लैश ये तीनों दिया गया है तो आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ दीज। समझ में आया? Very good. The RAM type used in almost all phones. क्या आपके फोन में रोम है? आपने कहा हाँ जी सर, अभी आपने दर्शन करवाए रोम, रीड ओनली मेमोरी, जिसमें कोई बदलाव नहीं हो सकता। क्या आपके मोबाइल फोन में रैम भी है? बिल्कुल है, और रैम सबसे एक्सपेंसिव भी है। रैम है ना, दो जीबी, चार जीबी, आठ जीबी, सोलह जीबी, यही तो आप मोबाइल फोन लेते समय देखते हैं रैम कितनी है। जितनी ज्यादा रैम होगी उतनी ही परफॉर्मेंस आपके स्मार्टफोन की बढ़िया होगी, है ना। फिर आप चाहे फोटो क्लिक करिए चाहे वीडियो बनाइए, क्वालिटी बेहतर मिलेगी, परफॉर्मेंस स्मूथ मिलेगी। तो मोबाइल फोन में जो रैम है वो कौन सी है? स्टैटिक रैम? जी नहीं, क्योंकि स्टैटिक रैम का यूज तो करते हैं कैश मेमोरी के लिए। डायनेमिक रैम, जी हां, यही है हमारे मोबाइल फोन्स में, that is D RAM. Mobile phone की बात करें, स्मार्टफोन्स की बात करें, टैबलेट की बात करें, पीसी की बात करें, कंप्यूटर की बात करें, तो यहां पर जो रैम देखने को मिलती है ये कौन सी है? डायनेमिक रैम है। तो स्मार्टफोन यूजेस डी रैम, जिसे एलपीडीडीआर के नाम से भी जाना जाता है, low power double data rate, है ना। तो हमारे जो मोबाइल फोन्स में जो रैम है वो डी रैम तो है, लेकिन डी रैम का कौन सा पार्ट है, किस तरीके की डी रैम है? तो आंसर है एलपीडीडीआर, यानी low power double data rate. DDR one, DDR two, DDR three, DDR four, DDR five, कई सारे तरीके की डीडीआर होती हैं, है ना। तो इसमें कौन सी वाली है? LPDDR, low power double data rate. क्या ये 40 क्वेश्चन समझ में आए? और अगर हाँ तो मुझे बताइएगा कमेंट करके कि सर सारे क्वेश्चन समझ में आ चुके हैं। अगला क्वेश्चन जो कि क्वेश्चन ऑफ द डे है, जिसका मैं आंसर चाहता हूं आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें, क्योंकि this question is considered as the very very famous question of the IBPS। तो देखते हैं क्या इस आईबीपीएस के क्वेश्चन का तोड़ आपके पास में अवेलेबल है, और अगर हाँ तो जरा बताइए। The font size of 36 point in MS Word 2007 is equal to how many inches? MS Word 2007 में 36 पॉइंट का जो फॉन्ट आकार है वो कितने इंच के बराबर है?
अगर हमने कहा कि फॉन्ट साइज 36 पॉइंट है, 36 पॉइंट फॉन्ट का साइज है, तो ये कितने इंचेस के बराबर होगा ये आपको बताना है। और ये रहे पांच ऑप्शंस, 0.25, 1.0, 0.125, 0.5 या नन ऑफ दीज। पता है तो जरूर बताइएगा, और अगर नहीं पता तो वेट करिए अगले सेशन का, जहां पर इस क्वेश्चन का मैं आंसर बताऊंगा और कैसे कैलकुलेट करते हैं ये भी बताऊंगा। तो कैसा लगा आपको ये सेशन, पसंद आया हो तो एक बार लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, और साथ ही साथ अगर कंप्यूटर में लग रहा है कि स्कोर बढ़िया नहीं जा रहा, आप मॉक टेस्ट भी दे रहे हैं और आपको लग रहा है कि एक बार बेसिक लेवल से एडवांस लेवल तक पढ़ने की रिक्वायरमेंट है, वो भी कॉन्सेप्ट वाइज, जिसमें एग्जाम में आपको सिर्फ कॉन्फिडेंस ही नहीं बल्कि यह भी विश्वास हो जाएगा कि पेपर का लेवल कितना भी टफ क्यों ना आए, हम 35 प्लस क्वेश्चंस को सही कर पाएंगे with accuracy and within 10 minutes. 10 minute के अंदर अंदर पूरी एक्यूरेसी के साथ 35 प्लस क्वेश्चंस का टारगेट, ये गारंटी लेता है ये कोर्स। कैसे ज्वाइन करें सर? Arora Educator एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिएगा गूगल प्ले स्टोर या आईओएस स्टोर की मदद से, और फिर आप इस कोर्स से कनेक्ट कर सकते हैं। किसी भी कंफ्यूजन के रिगार्डिंग दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। बहुत जल्द मिलेंगे नए सेशन के साथ। Till then bye bye and take care guys.